हेलो दोस्तों, तो आपका अपने YouTube channel ad Jharkhand classes में आपका स्वागत है। और आज आप देखेंगे lab assistant का संपूर्ण syllabus. सारे यूट्यूबर बता रहे होंगे कि बीएससी बेस्ट लेवल पर syllabus है, बस उसी को पढ़ना है, लेकिन नहीं, सावधान, क्या पढ़ना है इस वीडियो को पूरा देखें और कैसे पढ़ना है और किस प्रकार से ये एग्ज़ाम निकले, कौन कौन सा chapter पढ़ना है और किस प्रकार से पढ़ना है, ट्वेल्थ का कौन सा chapter पढ़ना है, एलेवेंथ के जो है, एलेवेंथ क्लास का जो है उसके फिजिक्स के या केमिस्ट्री से कौन सा chapter पढ़ना है, ये सारे चीज़ इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। और कौन सर से पढ़े और किस प्रकार से हम लोग योजना बनाए कि ये एग्ज़ाम निकल जाए, ठीक है। तो lab assistant का संपूर्ण syllabus क्या पढ़ना है इस बारे में हम लोग करेंगे, कैसे पढ़ना है ये भी जानेंगे और क्या पढ़े कि एग्ज़ाम निकाल ले और syllabus में कौन-कौन से chapter पढ़ने हैं। सारे यूट्यूबर, सारे चैनल्स वाले अभी आपको बता रहे होंगे कि सिर्फ बीएससी का जितने भी ऑनर्स है ना, ये बीएससी का, वही आपको पूछे जाएंगे, लेकिन नहीं, याद रखेंगे नहीं, आपको बीएससी के अलावे, बीएससी से तो मुझे जब पिछली बार एग्ज़ाम हुआ था तो आप लोग खुद देख सकते हैं, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा कि बीएससी से कितना प्रश्न पूछा गया था। सारे प्रश्न एलेवेंथ और ट्वेल्थ से पूछा गया था, किस किन से, एलेवेंथ और ट्वेल्थ से। तो हम लोग अभी इसमें ये जानेंगे कि एलेवेंथ से कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, है ना, कौन-कौन से chapter हैं जो पूछे जाते हैं, वो अभी हम लोग जानेंगे, और ट्वेल्थ में कौन-कौन से chapter हैं और एलेवेंथ और ट्वेल्थ से क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग देखते हैं कि क्या पढ़ना है। तो देख लीजिए, ये हम लोग को बीएससी का ये जो टॉपिक है, lab assistant के लिए जो टॉपिक है, बस हम लोग क्या किए थे ना कि हम लोग का जब एग्ज़ाम हुआ था पिछली बार, तब ये, ये चीज़ हम लोग पूरा तैयारी करके गए थे, लेकिन एक भी प्रश्न नहीं आया इससे, एक भी प्रश्न नहीं आया। मुश्किल से चार से पाँच प्रश्न आए होंगे, इतना chapter पढ़ लिए, दस chapter, ठीक है। एलेवन ट्वेल्व पर सारे आप जितने भी lab assistant का एग्जाम्स दिए हैं ना स्टूडेंट लोग, उन लोग से, उन लोगों से आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, जो व्यक्ति एलेवेंथ और ट्वेल्थ के, ठीक है, जो syllabus का प्रिपरेशन करके गए थे, उनका बहुत अच्छा एग्जाम गया था, लेकिन ठीक गया था। देख लीजिए, तो हम लोग के ट्वेल्थ में क्या पढ़ना है, बीएससी का बस आपको ये chapter देखना है, सिर्फ वीडियो देख लेना है। सौरभ सर एक आर्य शर्मा है, आर्य शर्मा का एमसीक्यू है, उनका देखिएगा, बहुत बेस्ट है। जो इसका भी लिंक है जो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा कि आर्य शर्मा का आप पढ़ सकते हैं, और एक सौरभ सर हैं, उनसे भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ देख लीजिए, रिजिड बॉडी डायनेमिक्स, दृढ़ पिंड गति, रोटेशनल मोशन, ये आपको बीएससी वाला पढ़ना है। थर्मोडायनेमिक्स का chapter है, उष्मा गति की जिसको बोलते हैं, ये भी chapter बहुत जरूरी है। ओसिलेशन, दोलन का, वेव्स chapter पढ़ना है। स्थिर वैद्युतिकीकरण, Electric current, optics. Next nine chapter है परमाणु, परमाणु और हाइड्रोजन का बोर मॉडल, न्यूक्लियर फिजिक्स जिसको नाभिकीय भौतिकी बोलते हैं, सेमीकंडक्टर अर्धचालक, ठीक है। नेक्स्ट जल्दी देखिए ट्वेल्थ में कौन से कौन से chapter पढ़ने हैं हम लोग को और क्या पढ़ने हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आपको जितने भी ट्वेल्थ में chapter हैं आपको थ्योरी को बस पढ़ना है और फॉर्मूला रट लेना है, न्यूमेरिकल्स बनाना है। न्यूमेरिकल्स से कम से कम आपको जो डेढ़ सौ प्रश्न है ना, आपका पचास प्रश्न न्यूमेरिकल्स रहेगा, ठीक है। पच्चीस से तीस आपका फॉर्मूला रहेगा और पच्चीस से तीस आपका जो है थ्योरी रहेगा, ठीक है ना। और कुछ कुछ जो प्रश्न है आपको बीएससी से दिया जाएंगे, पाँच से दस प्रश्न। तो देखिए जैसे कि यहाँ विद्युत आवेश तथा क्षेत्र, आप लोग सभी ट्वेल्थ पास करके या फिर आए हैं, या सीबीएसई हो या आईसीएसई बोर्ड हो या जैक बोर्ड हो, ठीक ना, सारे स्टूडेंट्स जो हैं ये ट्वेल्थ का एलेवेंथ का पढ़ के ही आए हैं, लेकिन कोई एलेवेंथ के नहीं पढ़ता। ट्वेल्थ के तो सबको ही पढ़ते हैं अच्छे से, लेकिन एलेवेंथ के बहुत कम लोग हैं जो पढ़ते हैं। लेकिन जो बेसिक नॉलेज होता है एग्जाम्स ऑफ व्यू से वो एलेवेंथ लेवल का होता है। तो आपको देख रहे हैं कि ये ट्वेल्थ लेवल के जो है chapter 1 क्या है, विद्युत आवेश तथा क्षेत्र, आपको इसका सारे थ्योरी को देखना है और फॉर्मूला रट लेना है। अगर आप चाहते हैं कि lab assistant का आपका ये निकले तो आप इलेवेंथ ट्वेल्थ को चाट जाइएगा, चाट जाइएगा नहीं कि घोर के पी लीजिएगा, आपको नोट्स को घोर के पीना नहीं है ना, उसका फॉर्मूला थ्योरी सारे देख लेना है, ठीक है ना। दूसरा chapter है विद्युत विभव और धारिता, ठीक है ना। इंग्लिश में आप देख सकते हैं जितने ट्वेल्थ में syllabus के अनुसार जितने हैं सारे chapter आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जो भी सीबीएसई के स्टूडेंट्स हो गए और इस वीडियो को देख रहे हैं वो सारे आप जान लेंगे कि ट्वेल्थ और एलेवेंथ लेवल के जितने भी syllabus हैं, ठीक है ना, तो वो आप पूरा कवर करेंगे फिर से अगर आप चाहते हैं। और ये बहुत ही अच्छा जॉब है, ठीक ना। साठ पैंसठ हज़ार से स्टार्ट होता है इसका सैलरी, है ना। तीसरा जो chapter है विद्युत धारा है। चौथा गतिमान आवेश और चुंबकत्व है। पांचवा चुंबकत्व एवं द्रव्य है। छठा जो chapter है विद्युत चुंबकीय प्रेरण है। सातवां प्रत्यावर्ती धारा। आठवां विद्युत चुंबकीय तरंगे। नौवां जो नाइन्थ chapter है वो है किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र। दसवां chapter है तरंग प्रकाशिकी। ग्यारहवां विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति, इससे भी प्रश्न आया था। नाभिक से भी प्रश्न आया था। अर्धचालक जो सिलिकॉन और जर्मेनियम से बहुत सारे प्रश्न आए थे ना, सिलिकॉन और जर्मेनियम से बहुत सारे प्रश्न आए थे। और देख लीजिए ये chapter आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, विद्युत धारा आवेश। इससे कम से कम मुझे लगता है कि सात से आठ प्रश्न आए थे, सात से आठ प्रश्न इस बार आए थे। विद्युत विभव से भी इलेक्ट्रिक करंट से आया था तीन से चार प्रश्न। तो ये आप सारे चीज़ आप लोग देखेंगे, ठीक ना।
देख लीजिए नेक्स्ट चैप्टर है बारह नंबर परमाणु, इससे भी प्रश्न आए थे। ये बॉर मॉडल होता है, एक रदरफोर्ड्स के नियम से आए थे, बहुत सारे ऐसे हैं जो आए थे। नाभिक है यानी कि न्यूक्लियर, सेमीकंडक्टर अर्धचालक और पंद्रह चैप्टर है संचार व्यवस्था। आपको सिर्फ फार्मूला रटने हैं भाई, नौकरी पाना है तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, बिना मेहनत के कुछ नहीं होते हैं। और बस हम बार बार क्यों बोल रहे हैं, आपको फॉर्मूलाज रट लेने हैं। syllabus आप देख रहे हैं ना, तो फॉर्मूलाज रट लेने हैं। अब चलिए हम लोग एलेवेंथ क्लास का syllabus देखते हैं, जैसे कि मापक और मात्रक। इससे भी प्रश्न आता है कि जैसे कि जूल्स का मात्रक क्या है, जूल, आ, ये जैसे कार्य है ना तो जूल है, तो जूल का जो मात्रक है उसका हम लोग डायमेंशन क्या लिखेंगे, इस प्रकार से जो है प्रश्न आते हैं, ठीक ना। जैसे कि हम लोग पावर का एसआई यूनिट क्या होता है, ठीक है, तो इस प्रकार से प्रश्न आएंगे। एक हॉर्स बराबर कितना होता है, एक हॉर्स पावर एक एचपी बराबर कितना होता है, ये सारे प्रश्न आते हैं, ठीक है ना। सरल रेखा में गति, ये सब आपको सारे चीज़ पढ़ने हैं। गति के नियम, चौथा जो चैप्टर है समतल में गति, ठीक है, मोशंस लॉ, ये सब पढ़ने हैं। वर्क एनर्जी और पावर, ये सारे पढ़ने हैं। जितने भी सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड के जो इस syllabus को lab assistant का जो देख रहे होंगे वो आप एलेवेंथ का जितने भी चैप्टर हैं वो सारे देख लेंगे, ठीक है, अपने अनुसार। कणों के निकाय तथा घूर्णी गति, आठवां चैप्टर है गुरुत्वाकर्षण, इसे गुरुत्वाकर्षण से आया था प्रश्न। नाइन नंबर प्रश्न है ठोसों में यांत्रिक गुण। दसवां नंबर प्रश्न है तरल द्रव्य के यांत्रिक गुण। ग्यारहवां नंबर जो चैप्टर है द्रव्य के तापीय गुण। और बारहवां नंबर उष्मा गति की, ठीक है, के सिद्धांत, अणुगति के सिद्धांत। चौदह चैप्टर है दोलन गति, दोलन से भी प्रश्न आए थे। तरंग वेव से भी जो प्रश्न आए थे। बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो चैप्टर है अभी आए थे। अब चलिए देखिए कि प्रत्येक चैप्टर के अंदर क्या पढ़ना है। जैसे देख लीजिए, ये आप लोग को तो पता है कि विद्युत आवेश के अंतर्गत, ठीक है, विद्युत आवेश के अंतर्गत क्या क्या चैप्टर कौन कौन से पढ़ना है, तो देख लीजिए। विद्युत आवेश तथा क्षेत्र के, विद्युत आवेश तथा क्षेत्र के गॉस प्रमेय सूत्र अनुप्रयोग सारे पढ़ लेंगे। विद्युत ध्रुव अक्षीय निरति, ज़्यादा नहीं घुसना है, ये गॉस परिमेय सिर्फ फॉर्मूला आप याद रख लीजिएगा कि ठोस के लिए खोखला के लिए क्या है, समझ रहे हैं ना। आपको अंदर नहीं घुसना है ज़्यादा, ये सारे का फॉर्मूला आप रटेंगे। थ्योरी बहुत कम याद रखने हैं, जिसका जिसका थ्योरी आपको याद रखने हैं वो चीज़ आपको हम बताएंगे कि किसका थ्योरी याद रखेंगे और किसका हमको फॉर्मूला याद रखना है, ठीक ना। तो यहाँ देख लीजिए विद्युत ध्रुव, आपको जैसे जैसे कि कूलम्ब्स लॉ, कूलम्ब्स लॉ से कम से कम तो आया था कितना, हमें लगता है कि, मुझे लगता है कि ये पाँच से चार से पाँच प्रश्न आया था। तो कूलम्ब्स लॉ का आपको थ्योरी भी याद कर लेने हैं, फॉर्मूलाज भी, ठीक है। नेक्स्ट, विद्युत विभव तथा धारिता में कितने प्रश्न आए थे, तो आपको इतने चैप्टर से पढ़ने हैं, ज़्यादा अंदर नहीं घुसना है, बस फार्मूला याद रखना है। जैसे कि विद्युत ध्रुव अक्षीय और निरक्षीय, तो इसका सूत्र बस याद रख लीजिएगा। धारिता किसे कहते हैं, मात्रक विमेय सूत्र, मात्रक और विमेय सूत्र याद रख लीजिएगा। वान डी ग्राफ जो जनित्र है, इसका जो फॉर्मूला है वो चीज़ याद रख लीजिएगा, जिसका मेन पॉइंट है, सिद्धांत क्या है, इसको आप याद रख लीजिएगा। इस पर जो ये, ये सब पर जो क्या बनते हैं, न्यूमेरिकल्स बनते हैं। ये न्यूमेरिकल्स आपको रट लेने हैं। न्यूमेरिकल्स बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, 50 से 60 जरूर पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ का जो है न्यूमेरिकल्स कैसे बनेगा, जब हम लोग को फार्मूला याद होगा तो फार्मूला याद रखने होंगे भाई। संधारित्र का संयोजन और श्रेणी क्रम समांतर, अरे इसका जब आप फार्मूला याद रखिएगा तभी तो आप ये न्यूमेरिकल्स बना सकते हैं। तो न्यूमेरिकल्स के लिए ये सारे जो है नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये आपको कर लेने हैं। नेक्स्ट चैप्टर है संधारित्र की धारिता किसे कहते हैं। यहाँ विलगतीय गोलीय चालक की धारिता, तो इसमें आपको क्या करने हैं, सिर्फ फॉर्मूला याद करने हैं, कर लेने हैं। समांतर प्लेट संधारित्र, आपको इसका थ्योरी भी देख लेना है। अरे थ्योरी, थ्योरी याद रखिएगा, तब आपको जब प्रश्न पूछा जाएगा कि किस प्रकार से प्रश्न दिया जा रहा है, किस प्रकार से प्लेट रखा जा रहा है, किसके किसके बीच में प्लेट रखा जा रहा है, वो आपको पता चलेगा, जिससे आप सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट, विद्युत धारा से क्या पढ़ने हैं देख लेते हैं। आपको विद्युत धारा, विद्युत ऊर्जा और शक्ति, इसका आपको एसआई यूनिट याद रख लेने हैं। और थोड़ा मोड़ा थ्योरी, अपवाह वेग, गतिशीलता, ओम का नियम, आपको इसका थ्योरी प्लस फॉर्मूला दोनों देख लेने हैं। प्रतिरोध और चालकता, ठीक है, ये सारे जो फॉर्मूला है ना, ये सारे प्रतिरोधक और चालकता का आपको देख लेना है फॉर्मूला। और हाँ, किस चीज़ से इसको डिनोट किया जाता है, जैसे कि आपका कमेंट सेक्शन में दे प्रतिरोध को किस चीज़ से, सिग्मा, रो, पी, क्यू, क्या चीज़ से इसको हम डिनोट करते हैं, ये चीज़ बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो ये आप याद रख लेंगे, ये आप देख लेंगे कि किस चीज़ से डिनोट किया जाता है। इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप शुरू से ही इसे लेकर चलेंगे। एक शॉर्ट नोट्स बनाएंगे आप, जो एलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों बुक का होगा, जिसमें फॉर्मूला और थोड़ा सा थ्योरी का शॉर्टकट होगा। वैसे इस, वैसे इसका इसलिए फ़ायदा होगा क्योंकि आप उसमें देखेंगे कि तुरंत उसका रिवीजन हो जाएगा, और ये आपको हम क्लास कराने वाले हैं। नेक्स्ट देख लीजिए, अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम की उत्पत्ति, प्रतिरोधक जो संयोजन है, श्रेणी क्रम, समांतर क्रम, किरचॉफ्स का जो प्रथम और द्वितीय लॉ है, व्हीटस्टोन सेतु, इससे प्रश्न आएंगे, ठीक है, इससे जो है न्यूमेरिकल्स आएंगे। मीटर सेतु का सिद्धांत क्या है, विभव मापी का सिद्धांत, सुग्रग्राही ग्राहिता, ये सारे चीज़ आप देखेंगे। नेक्स्ट, तो इस प्रकार से आपको सारे प्रश्न पढ़ने हैं। देख लीजिए, गतिमान आवेश और चुंबकत्व में क्या पढ़ने हैं, गतिमान आवेश और चुंबकत्व नोट्स। लॉरेंज बल किसे कहते हैं, चुंबकीय, ये लॉरेंज बल, ये इसका प्रश्न आया था लॉरेंज बल का, ठीक है ना। तो लॉरेंज बल बराबर क्या होता है वो आप ये, ये सब याद रख लेंगे, ठीक है ना, ये सब आप याद रख लेंगे। बायो सेवर्ट का नियम, एम्पियर का जो परिपथीय नियम होता है वो क्या होता है, हाँ, तो ये जो है एम्पियर का परिपथीय नियम। नेक्स्ट जो चैप्टर है एम्पियर का जो टॉपिक है एम्पियर का परिपथीय नियम। तो इस प्रकार से आपको एम्पियर के बारे में टोटल पढ़ लेना है, क्योंकि एम्पियर का मान भी पूछ देता है। नेक्स्ट है एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुप्रयोग, कहाँ इसका प्रयोग होता है। निर्वात में विद्युतशीलता और चुंबकशीलता के संबंध, ये थोड़ा सा देख लेंगे कि विद्युतशीलता और चुंबकशीलता किसे कहते हैं, बस आपको थ्योरी में आपको ज़्यादा हेल्प करेगा। साइक्लोट्रॉन क्या है, तो साइक्लोट्रॉन क्या है, ये संरचना और सिद्धांत की कार्यविधि, ये सब आपको देखने हैं। धारा में आम मीटर का रूपांतरण, ये कुछ कुछ जो है आपको सिर्फ फॉर्मूला याद रखने हैं, सिर्फ जानने हैं, रटने नहीं है, और ये हम आपको डिसाइड करवाएंगे, लेकिन ये सब सारे आपको पढ़ने हैं, देखने ज़रूर हैं। आप ज़्यादा बीएससी लेवल, जैसे कि अभी आपको जितने भी आप देख रहे होंगे ना कि ये संपूर्ण syllabus है तो है ही पढ़ना है, हाउ पढ़ना है, तो ऐसा कुछ बात नहीं है, ठीक ना, कि यही पढ़ना है, नहीं, इलेवन ट्वेल्थ से सबसे ज़्यादा आता है, ठीक ना। चुंबकीय द्विध्रुव अक्षीय निरक्षीय। नेक्स्ट, चुंबकत्व एवं द्रव्य, चुंबकीय बल रेखाएं से प्रश्न आते हैं, ये सारे देख लेंगे। पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र कितना तक है ये थोड़ा सा पढ़ लेंगे, सिर्फ आपको नॉलेज में होना चाहिए ताकि आप एग्जाम को सॉल्व कर सके। और जहां भी आपको इलेवन ट्वेल्थ में फार्मूला दिखेगा याद रख लेना है। प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय, लौह चुंबकीय, दिक्पात कोण, नति कोण और चुंबकत्व, ये आपको कितना एंगल्स पर कितना होते हैं वो आपको याद रख लेने हैं। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट क्या है देख लीजिए, यहाँ आपकी खतरनाक आ रहा है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। तो आपके जो है इसका सारे नोट्स मिलेंगे। विद्युत फ्लक्स, विद्युत फ्लक्स को किस चीज़ से डिनोट किया जाता है, ये प्रश्न आया था, ठीक है। तो ये सब सारे चीज़ आपको याद रख लेने हैं, ये डिनोट किस लिए किया जाता है, किससे किया जाता है और फॉर्मूला क्या है। नेक्स्ट, फैराडे के विद्युत चुंबकीय, इससे भी प्रश्न आए थे। गतिक विद्युत वाहक बल, स्वप्रेरकत्व किसे कहते हैं, उसका सूत्र मात्रक याद रख लीजिएगा। अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा, ठीक है। भंवर धाराएं, ये सब सारे आप देखेंगे। प्रत्यावर्ती धारा के बारे में हम लोग देख लेते हैं, तो शक्ति गुणांक, ये सब वाट, वाटहीन धारा, ये सब आपको क्या करने ले हैं, सूत्र क्या है, बस आपको सूत्र याद रखना है, बस सिर्फ सूत्र क्या है, ठीक है ना। ये, ये सिर्फ आपको सूत्र क्या है यही याद रख लेने हैं। वाटहीन धारा क्या चीज़ से डिनोट किया जाता है, क्या चीज़ सूत्र है, बस। चोक कुंडली क्या है, ट्रांसफर का कार्य सिद्धांत, प्रतिवर्ता धारा, जनरेटर और डायनेमो, ये याद रख लीजिएगा, जनरेटर डायनेमो। ये प्रश्न आया था कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है, ये प्रश्न आया था। प्रत्यावर्ती धारा, दिश धारा के बीच अंतर, ये सारे चीज देखेंगे। विद्युत चुंबकीय तरंग जो है मैक्सवेल का समीकरण, मैक्सवेल से भी प्रश्न आए थे, तो मैक्सवेल का आप देख लीजिएगा समीकरण क्या है। विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, विद्युत विस्थापन धारा किसे कहते हैं, इसका सूत्र मात्रक याद रख लीजिएगा। सूत्र और फॉर्मूला और जो यूनिट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किरण प्रकाशिकी, प्रकाशिक यंत्र, गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र सारे याद रख लेंगे। फोकस दूरी, वक्रता, त्रिज्या, सारे जितने फॉर्मूले आते हैं। क्रांति कोण के फॉर्मूला क्या होता है, पूर्ण आर्थिक परावर्तन क्या होता है, प्रिज्म किसे कहते हैं, लेंस क्या है, मानव नेत्र की संरचना, इतना ज़्यादा अंदर नहीं जाना है, सिर्फ ऊपर ऊपर आपको देखना है। जैसे कि मानव लेंस, इससे आपको क्या दे सकता है, तो ये लेंस के बारे में फॉर्मूलाज आपको सारे याद रख लेने हैं। दर्पण जो होता है, जो मिरर कहते हैं, उसका फॉर्मूला याद रख लेने हैं। लेंस के आपको सारे फॉर्मूले याद रख लेने हैं। खगोलीय दूरदर्शी क्या होता है, ये आपको सारे फॉर्मूला इसमें याद कर लेने हैं। नेक्स्ट देखते हैं, दस नंबर chapter है प्रकाश तरंगी हाइगेंस का, हाँ हाइगेंस का आया था, ब्रूस्टर का भी नियम आया था, ये सारी आप चीज़ देखेंगे। व्यतिकरण से प्रश्न आया था, बहुत ज़्यादा वीवीआई इंपॉर्टेंट प्रश्न है। व्यतिकरण से प्रश्न आया था, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का जो ध्रुवन है ध्रुवन से भी आया था, पोलराइड से भी आया था, मेल्स के नियम से भी आया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग विकिरण और द्रव्य की द्वैती प्रकृति। विकिरण और द्रव्य की द्वैत प्रकृति जो है क्या है, आइंस्टीन का ये है प्रकाश का विद्युत समीकरण, डी ब्रोगली इससे आया था प्रश्न, डी ब्रोगली का सिद्धांत, ठीक है ना। तो इस प्रकार से नील्स बोर आया था, रदरफोर्ड आया था, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम आया था, इससे सारे प्रश्न बने थे। ये सबको आप लोग को देख लेने हैं, है ना। चलिए सेमीकंडक्टर ये आपका आता है न्यूक्लियर, न्यूक्लियर से भी प्रश्न आए थे, जैसे कि ये रेडियो सक्रियता से प्रश्न आए थे, ठीक है। तो आप इसको देख लेंगे, और वैसे सबको देखने हैं लेकिन इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा रेडियो सक्रियता को। नेक्स्ट चलते हैं अर्धचालक। देखिए ये डायोड से प्रश्न आए थे, पी एन टाइप और एन टाइप दोनों टाइप से। गेट से भी प्रश्न आए थे, यहाँ जो है गेट से लॉजिक गेट से प्रश्न आए थे, पीएनपी और एनपी जेनर डायोड भी होते हैं। फोटो डायोड से भी प्रश्न आए थे, प्रकाश उत्सर्जक डायोड जो एलईडी होता है इससे भी प्रश्न आए थे। और यहाँ सिलिकॉन और जर्मेनियम के बारे में आप टोटल पढ़ लीजिएगा, सिलिकॉन और जर्मेनियम के बारे में आप टोटल पढ़ लीजिएगा कि क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट, और ये आपका लास्ट चैप्टर है ट्वेल्थ क्लास का, संचार से कुछ प्रश्न नहीं आए थे लेकिन आपको एक बार देख लेने हैं। नेक्स्ट चलते हैं अब एलेवेंथ क्लास का। एलेवेंथ क्लास का कितने चैप्टर हैं वो पढ़ने हैं, क्या पढ़ने हैं, इससे भी प्रश्न आते हैं। तो आपको यहाँ देख लीजिए, आपको मूल मात्रक, मात्रक आपको देख लेने हैं, विमीय सूत्र क्या होता है वो देख लेने हैं, ठीक है। और कुछ नहीं इसमें देखने हैं, बस दो चैप्टर देख लीजिएगा। सरल रेखा में गति आपको देख लेना है, क्या चाल वेग से गति के समीकरण, त्वरण किसे कहते हैं, ये सारे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पर न्यूमेरिकल्स भी बनते हैं। और कहने का मतलब यह है कि न्यूमेरिकल्स जो बनते हैं उसी पर प्रश्न भी पूछे जाएंगे। नेक्स्ट, समतल में गति, देखिए अभिकेंद्र बल, अभिकेंद्र तो प्रक्षेपीय गति, ये बहुत ही ज़्यादा वीवीआई है, ठीक ना। और आपको उतना कोई है नहीं, सदिश अदिश एक बार देख लीजिएगा कौन सदिश है कौन अदिश है। वेक्टर और स्केलर के बारे में गति के नियम का बात करें तो जड़त्व आपका गति के नियम में सारे इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल सभी से बनते हैं, एकदम रट लीजिएगा, जितने भी स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद पढ़ाई करते रहिएगा। कार्य ऊर्जा शक्ति से है, इतने सारे चैप्टर पढ़ने हैं, जैसे कि कार्य ऊर्जा, कार्य की परिभाषा, शक्ति किसे कहते हैं, आप सारे देख लेंगे। नेक्स्ट, जो थ्योरी से फॉर्मूला से न्यूमेरिकल्स बनता है वो चीज़ आपको अच्छे से देख लेने हैं, ठीक ना। नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए यहाँ है केंद्रों में गति, यहाँ है कणों के निकाय, यानी कोणीय त्वरण देख लेना है, रेखीय बल आघूर्ण देख लेना है, जड़त्व आघूर्ण देख लेना है, और ये प्रमेय है ना ये देख लेना है। कोणीय वेग वेग का जो है टोटल आपको घूर्णी गति का भी देख लेने हैं। गुरुत्वाकर्षण में न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम, ये जी का मान, जी का जी का संबंध, उपग्रह का कक्षीय वेग, पलायन वेग देख लीजिएगा, केपलर का ग्रहों के गति का नियम देख लीजिएगा। मतलब आपको सारे देखने हैं। अगर आप lab_assistant का जॉब लेना चाहते हैं तो आपको सारे चीज़ आपको याद करने होंगे, रटने होंगे, और फार्मूलाज तो हम ही बताएंगे, ठीक है। आगे अपडेट, अपडेट लेने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया जाता है। और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जैसे कि किस प्रकार से एग्जाम हुआ था lab_assistant में, paper 1 में किस प्रकार का क्वेश्चन आए थे, paper 2 में किस प्रकार से प्रश्न आए थे, सारे चीज़ बताए गए हैं, ठीक है। तो ठोसों के यांत्रिक गुण नोट्स, प्रत्यास्था का सिद्धांत, हुक का नियम याद कर लीजिएगा बस, और कुछ नहीं इसमें। नेक्स्ट है स्टॉक्स जो नियम है ये याद रख लीजिएगा, केशिकत्व, ये से टोरिसेली परिमेय, बर्नौली परिमेय, बर्नौली से आया था प्रश्न, तो ये सब आपको सारे पढ़ लेने हैं। नेक्स्ट है देख लीजिए, हाँ देखिए ये उस गुप्त, गुप्त उष्मा, स्टीफन्स रॉ, ये सब शीतलन का नियम, शीतलन के नियम से भी आया था। तो ये सारे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सब सारे आप देख लेंगे चैप्टर। उष्मा गतिकी का शून्यवा नियम से आया था प्रश्न, शून्यवा नियम से। फर्स्ट थ्री, फर्स्ट टू वन, मतलब कि हम लोग तीनों लॉ पढ़ के गए थे, शून्यवा नियम नहीं पढ़ के गए थे, और यही आया था एग्जाम में ना। अब देखिए अनुगति के सिद्धांत, ये बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, एवोगाड्रो का नियम, ये सारे पढ़ लेंगे, फॉर्मूला याद रख लेंगे। और जिस प्रकार से हम बता रहे हैं ना इसमें, उसी प्रकार से आपको केमिस्ट्री और बायो में भी पढ़ना है। जितना इलेवन ट्वेल्व से रिलेटेड है सारे आपको syllabus को कंफर्म टोटल करना है। जैसे यहाँ देख लीजिए सरल गति, इसमें सारे chapter, दोलन गति में आपको सारे पढ़ने हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर आपको कहीं यूट्यूब वीडियो नहीं मिलता है तो सारे आपको हम उपलब्ध कराएंगे, ठीक है ना। इसका नंबर है देख लीजिए यहाँ double eight six three double eight four two eight one WhatsApp number है, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कुछ भी हेल्प होगा तो बताया जाएगा, आप पूछ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, तरंगे से तरंगे का टोटल आप याद रख लीजिएगा, डॉपलर इफेक्ट से आया था प्रश्न, अनुप्रस्थ अनु, अनुदैर्घ्य से प्रश्न आए थे, इसमें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका हुआ टोटल syllabus, है ना, टोटल syllabus हुआ। और ये आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करेंगे, और इसी प्रकार से एकदम न्यू अपडेट पाने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मेहनत बहुत लगता है, ठीक है। तो आपको देखने हैं, मेहनत तो लगता है भाई। तो दोस्तों धन्यवाद वॉचिंग फॉर दिस वीडियो।